प्राचीन ब्रह्मांड में जहां अद्वितीयता और अद्भुतता की बातें समय के साथ साथ चली आ रही थीं, वहां एक अघोरी था जिसका नाम शिवाय था। शिवाय ने अपनी जीवन में अद्वितीय साधना का मार्ग चुना था और उसकी आत्मा ने दिव्य ऊंचाइयों की ओर बढ़ने का निर्णय किया था। एक दिन शिवाय को एक छवियों से भरी मंदिर की ओर आग्रह मिला। वहां एक सुंदर दुल्हन सरिता आए दिन सुबह से शाम तक पूजा आराधना कर रही थी, लेकिन उसकी आंखों में एक गहरी दुख भरी चमक थी। शिवाय ने जल्दी ही समझा कि इस दुल्हन की आत्मा को कुछ बुरा हो रहा है और उसे बचाने का संकल्प किया। शिवाय ने मंदिर के अंधकार में बैठा और ध्यान में रत हो गया। उसने आकाश से शक्ति और साधना की अनूठी शक्तियों को प्राप्त किया। aghori sadhana में अपनी अनगिनत सालों की तपस्या के फलस्वरूप उसने अच्छी तरह से काले जादू और नकारात्मक शक्तियों के खिलाफ लड़ने के लिए तैयारी की। एक रात शिवाय ने धूपबत्ती की रोशनी में उस अंधकारिक क्षेत्र में जाकर देखा कि सरिता का परिवार एक काले जादूगर की चालाकी में फंस गया था। उसकी आत्मा को उबाऊ शक्तियों से बचाने के लिए शिवाय ने अपने अघोरी शक्तियों का उपयोग करने का निर्णय लिया। शिवाय ने विशेष मंत्रों का जाप किया और अपनी अज्ञेय शक्तियों से उसे काले जादू के प्रभाव से मुक्त करने के लिए एक अद्वितीय युद्ध की शुरुआत की। उसकी आत्मा ने अघोरी शक्तियों के साथ मिलकर उस काले जादूगर की शक्तियों का सामना किया। जब शक्तिशाली आत्मा ने जीत हासिल की और सरिता को मुक्त किया तो उसकी आंखों में वह गहरी दुरख भरी चमक एक नई ऊंचाई की ओर दिखाई दी। शिवाय ने सरिता के परिवार को उनके आत्मा मुक्ति की ओर मार्गदर्शन किया और उन्हें सत्य की ओर प्रवृत्त करने के लिए प्रेरित किया। इस कहानी से हमें यह सीखने को मिलता है कि असली शक्ति उस सत्य, न्याय और प्रेम में होती है जो हमें अपने आत्मा की ऊंचाइयों तक पहुंचाने के लिए प्रेरित करता है। शिवाय ने अपनी आत्मा को सजग बनाए रखकर काले जादू और नकारात्मक शक्तियों के खिलाफ उठे और एक बेबसी दुल्हन की रक्षा के लिए अपने अघोरी तप की शक्तियों का उपयोग किया। शिवाय ने सरिता के परिवार को उनके आत्मा मुक्ति की दिशा में मार्गदर्शन किया और उन्हें सत्य, न्याय और प्रेम के माध्यम से जीने के लिए प्रेरित किया। वह नकारात्मक शक्तियों का सामना करने में सफल हुआ और उसने उन्हें सत्य की ओर मोड़ने का प्रेरणा दिया। इस कहानी से हमें यह सीखने को मिलता है कि अगर हम सत्य, न्याय और प्रेम की ओर आगे बढ़ते हैं तो हम किसी भी अंधकार और नकारात्मक शक्तियों के खिलाफ खड़े हो सकते हैं।
शिवाय ने अपने aghori sadhana की शक्तियों का उपयोग एक नैतिक लड़ाई के लिए किया और उसने एक नई ऊंचाई की ओर बढ़ते हुए एक महिला की रक्षा की। इस कहानी के माध्यम से हमें यह भी सीख आत्मा की सुने तो हम अपने आसपास के अन्य लोगों की मदद करने के लिए को एक उज्ज्वलता की दिशा में प्रेरित किया और हमें भी अपनी आत्मा को सुनने और उसका मार्गदर्शन करने का संकल्प करना चाहिए।